स्वागत आप सभी का नए एक वीडियो लेक्चर में। आज के लेक्चर में केरला सर्कल MTS का 2020 का हम करेंगे क्वेश्चन पेपर। तो डिपार्टमेंट ऑफ GK के सभी क्वेश्चंस को करेंगे। MATHAMATICS के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और रेगुलर क्लासेस हमारी चल रही हैं, आप जुड़ना चाहते हैं ज़रूर हमें मैसेज कर सकते हैं और इन सभी क्वेश्चन पेपर्स की PDF फाइल्स विद सोल्यूशन हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे से हो जाती है अगर ये सारे क्वेश्चन पेपर्स आप करके जाते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, ठीक है। क्वेश्चंस के आंसर आप खुद देने की कोशिश करें क्योंकि इससे आपका रिवीजन हो जाता है और आपकी तैयारी और भी बेहतर हो जाती है, आपको आपकी कमियों का पता चलता है और आप अपनी कमियां भी पूरी कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, franking machine licence will be granted on application to the franking machine licence. किसे आवेदन किया जाएगा, ठीक है। अगर फ्रैंकिंग मशीन के लिए लाइसेंस आपको चाहिए तो किसको आवेदन आपको करना पड़ेगा? Chief post master general, post master general, director postal service या फिर हेड ऑफ पोस्टल डिवीज़न। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास डी हो जाएगा। आपको फ्रैंकिंग मशीन लाइसेंस के लिए आवेदन करना है तो आप मंडल प्रमुखों को करेंगे। कौन होता है आपका? सुपरिटेंडेंट या फिर senior superintendent of post office जो होता है, डाकघर अधीक्षक जो होता है या फिर वरिष्ठ डाकघर अधीक्षक जो होता है उसे करना चाहिए। तो डी ऑप्शन यहाँ पे आपकी सही हो जाएगी। What is the maximum weight of an article of letter mail allowed for transmission by post in India? Bharat में डाक द्वारा प्रेषण के लिए अनुमत पत्र मेल के एक लेख का अधिकतम वजन कितना हो सकता है? अगर आप बाई पोस्ट कोई भी लेटर भेजना चाहते हैं, कोई पत्र आप भेजना चाहते हैं, मैक्सिमम किस वेट लिमिट तक आप भेज सकते हैं? 1 किलोग्राम, 2, 5 या फिर 10 किलोग्राम। क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास बी हो जाएगा। पा-, 2 किलोग्राम तक आप किसी भी लेटर को भेज सकते हैं, ठीक है। वेट लिमिट्स जितनी भी है, स्पीड पोस्ट की, रजिस्टर्ड पोस्ट की, पार्सल की, इन सभी को अच्छे से याद कर लेना, बार बार पूछी जाती हैं। If the renter does not clear articles from the post box for a period of days, a notice requiring him to clear them will be sent by the postmaster by registered post. कितने दिनों तक पोस्ट बॉक्स के किराएदार द्वारा पत्रों की निकासी ना करने पर पोस्ट मास्टर उसे पंजीकृत डाक द्वारा पोस्ट बॉक्स की निकासी के लिए एक नोटिस भेजेगा। अब यहाँ पे क्या चीज़ होती है, अब यहाँ पे अगर किसी ने भी पोस्ट बॉक्स किराए पर लिया हुआ है तो उसके आर्टिकल जो है वो पोस्ट बॉक्स में डाले जाते हैं, वो आपको पता है कौन-कौन से डाले जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है कि जो उसका किराएदार है वो उसमें से लेटर्स को नहीं निकालता है, तो कितने दिनों तक अगर वो लेटर्स नहीं निकालता है तो पोस्ट मास्टर उसको एक नोटिस भेजता है, और कैसे भेजता है ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। रजिस्टर्ड पोस्ट के जरिए, पंजीकृत डाक के जरिए उसको एक नोटिस भेजता है कि वो अपने लेटर्स को लेटर बॉक्स में से, पोस्ट बॉक्स में से निकाल ले। लेकिन तो यहाँ पे हमें वो बताना है कि कितने दिनों के बाद भेजेगा, कितने दिनों तक अगर वो निकासी नहीं करता है, 7 दिन, 15 दिन, 30 दिन या फिर 60 डेज। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास है, ठीक है। 7 दिनों तक लगातार वो अगर वो उसकी निकासी नहीं करता है तो उसको पोस्ट मास्टर के द्वारा पंजीकृत डाक द्वारा एक नोटिस भेजा जाएगा उसको क्लियर करने के लिए।
What is the weight limit of an unregistered parcel? एक अपंजीकृत पार्सल की अधिकतम वजन सीमा क्या है? दो किलोग्राम, चार किलोग्राम, दस किलोग्राम और साठ किलोग्राम। क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास हो जाएगा बी, चार किलोग्राम तक आप मैक्सिमम एक अनरजिस्टर्ड पार्सल भेज सकते हैं और रजिस्टर्ड पार्सल आप बीस किलोग्राम तक भेज सकते हैं। बीओ के लिए क्या लिमिट है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप दस किलोग्राम तक ही भेज सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास, articles transmitted by post which has thereon और on the cover thereof any pictorial representation of a person who is proclaimed offender or who has been convicted of an offence punishable under chapter 6 of the Indian Penal Code will be डाक द्वारा प्रेषित लेख जिस पर या उसके कवर के ऊपर किसी ऐसे व्यक्ति का चित्र में प्रतिनिधित्व है जो घोषित अपराधी और जिसे भारतीय दंड संहिता के अध्याय छः के तहत दंडनीय अपराध का दोषी ठहराया जा चुका हो, उस आर्टिकल को क्या किया जाएगा। यहाँ पे ऐसे आर्टिकल की बात की गई है जिसके ऊपर या उसके कवर के ऊपर किसी भी ऐसे व्यक्ति का चित्र में प्रतिनिधित्व है जिसे अपराधी माना गया हो, ठीक है, या फिर उसे भारतीय दंड संहिता के चैप्टर छः के तहत किसी भी दंडनीय अपराध का दोषी ठहराया गया हो, तो उस आर्टिकल को क्या किया जाएगा? रिटर्न टू सेंडर, क्या उसे सेंडर को, प्रेषक को वापस किया जाएगा, फॉरवर्डेड टू दी डेस्टिनेशन या फिर गंतव्य को भेजा जाएगा, सेंड टू आर एल ओ या फिर forwarded to the divisional head. Question का सही आंसर आपके पास हो जाएगा सी, उसे आर एल ओ को रिटर्न लेटर ऑफिस को भेजा जाएगा जहां पर उसका निपटान किया जाएगा। The manufacturing and use of fictitious postage stamps is an offence punishable under section of Indian Penal Code. काल्पनिक या नकली डाक टिकटों का निर्माण करना या उनका उपयोग करना भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा के अंतर्गत दंडनीय अपराध है? ऑप्शंस यहाँ पे 273 ए, 263 ए, 253 ए या फिर 283 ए। तो ये यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास भारतीय दंड संहिता की धारा दो सौ तिरसठ ए के तहत काल्पनिक डाक टिकटों का, नकली डाक टिकटों का निर्माण करना और उपयोग करना एक दंडनीय अपराध है। अब यहाँ पे कई बार क्वेश्चन क्या आते हैं, आपको ये दिया होता है 263, आपको बताना ये है क्या चीज़। आपके पोस्ट ऑफिस गाइड पार्ट वन की धारा है, पोस्ट ऑफिस गाइड पार्ट टू की धारा है, इंडियन पैनल कोड आईपीसी की धारा है। तो ये ध्यान रखना आईपीसी इंडियन पैनल कोड की धारा दो सौ तिरसठ है। ये भी इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो हर एक लाइन को ज़रूर अच्छे से पढ़ते जाइए। If article fastened with pins is detected at the office of posting, यदि पोस्टिंग कार्यालय में, पोस्टिंग कार्यालय जहां से आप क्या कर रहे हैं अपने आर्टिकल्स को भेज रहे हैं, तो वहीं पे अगर पिन से बंधी हुई वस्तु पाई जाती है। अब पिन आपकी एक स्टेपल वाली होती है लेकिन उसका यहाँ पे जिक्र नहीं है, एक दूसरी पिन होती है, ठीक है, सुई जैसी जो होती है उसकी बात यहाँ पे की गई है। अगर उससे कोई भी आर्टिकल को बांधा गया है और उसमें क्या होता है, वो ऑफिस ऑफ पोस्टिंग में ही उस चीज़ को समझ लिया जाता है, ठीक है, वो चीज़ आपके ध्यान में आ जाती है, तो क्या होता है, will be return to sender, क्या प्रेषक को वापस की जाएगी, क्या वो आर एल ओ को भेजी जाएगी, will be sent to office of delivery या फिर वितरण कार्यालय को भेजी जाएगी, will be protected in a cover and sent to the office of delivery, एक कवर में उसको संरक्षित करके डिलीवरी कार्यालय को भेजा जाएगा। क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा।
Will be return to sender. तो अगर ऑफिस ऑफ पोस्टिंग में ही वो पाई जाती है तो सेंडर को तभी वापस कर दी जाएगी। लेकिन अगर in course of transmission, transmission के दौरान वो रास्ते में पाई जाती है तो उसको आरएलओ को भेजा जाएगा, उसके जरिए उसको आपके प्रेषक को वापस किया जाएगा। लेकिन सबसे पहले जो उसको पिन्स लगाई गई होंगी वो निकाली जाएंगी, फिर आरएलओ को भेजा जाएगा। Which of these can be delivered through a post box, इनमें से कौन पोस्ट बॉक्स के माध्यम से वितरित किया जा सकता है? इनसफिशिएंट पेड आर्टिकल्स, अपर्याप्त भुगतान किए गए लेख, money orders, registered articles, fully paid unregistered articles. तो क्वेश्चन का सही आंसर डी हो जाएगा, पूरी तरह से भुगतान किए हुए अपंजीकृत लेख जो होते हैं, और कौन से पत्र मेल के, ठीक है, ये ध्यान रखना, आपके पार्सल मेल के आर्टिकल्स को नहीं किया जाएगा, सिर्फ आपके कौन से हो जाएंगे, आपके अपंजीकृत लेख, लेकिन कौन से पत्र मेल के, तो डी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। What is the speed post tariff to be collected for an article weighing 1 kilogram with proof of delivery for delivery in a local area? स्थानीय क्षेत्र में वितरण के लिए पीओडी के साथ, पीओडी क्या चीज़ होती है आपकी, प्रूफ ऑफ डिलीवरी, और इसके लिए कितने चार्जेस लगते हैं, दस रुपये लगते हैं। के साथ एक किलोग्राम वजन वाली वस्तु के लिए स्पीड पोस्ट टैरिफ क्या एकत्र किया जाएगा, यानी कि एक किलोग्राम का आपका स्पीड पोस्ट आर्टिकल है, लोकल ही उसका वितरण होना है, तो कितने चार्जेस आपसे लिए जाएंगे, 54, 55, 59 या फिर 58। क्वेश्चन का आपके पास सही आंसर आ जाएगा 59 रुपीज़ लिए जाएंगे। अब कैसे लिए जाएंगे, सबसे पहले यहाँ पे लोकल की बात करें तो 500 ग्राम तक आपके लगते हैं तीस रुपये। अगर 500 ग्राम से अधिक है तो उसके लिए आपको देने पड़ेंगे, ठीक है, 500 ग्राम से एक किलोग्राम तक आपको देने पड़ेंगे दस रुपये, टोटल हो जाएंगे आपके 40। और यहाँ पे प्रूफ ऑफ डिलीवरी भी साथ में है तो कितने हो जाएंगे, 10 और हो जाएंगे, ठीक है, टोटल हो गए पचास रुपये, प्लस यहाँ पे जीएसटी लगता है, ठीक है, 18%, तो कैसे लग जाएगा ये 50, ठीक है, प्लस यहाँ पे 18% जीएसटी यानी कि पचास गुने अठारह बटे सौ, यानी कि पचास से यहाँ पे दो रह जाएंगे नौ, और फिफ्टी प्लस नाइन यानी कि फिफ्टी नाइन रुपीज़, तो सी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। What is the minimum paper thickness prescribed for envelope for transmission by post? डाक द्वारा संचरण के लिए लिफाफे के कागज़ की न्यूनतम मोटाई कितनी होनी चाहिए? आप जो एनवलप यूज़ करते हैं किसी भी लेख को भेजने के लिए, उसका जो कागज़ होता है उसकी मोटाई कितनी होनी चाहिए? 60 G S M, 70, 80 या फिर 90 जी एस एम। क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास बी, ग्राम्स स्क्वायर पर मीटर, ठीक है, ग्राम्स स्क्वायर पर मीटर इसकी फुल फॉर्म होती है। 70 ग्राम्स स्क्वायर पर मीटर वाला कागज़ होना चाहिए, मिनिमम इतनी थिकनेस होनी चाहिए, उसका यूज़ किया जाएगा एनवलप बनाने के लिए। What is the maximum weight for which a speed post article can be booked? किस अधिकतम वजन सीमा तक स्पीड पोस्ट लेख को बुक किया जा सकता है? 20 किलोग्राम, 25 किलोग्राम, 30 या फिर 35 किलोग्राम। क्वेश्चन का जो सही आंसर आपके पास आ जाएगा ये आएगा आपके पास डी, ठीक है, 35 किलोग्राम तक की वजन सीमा का आप कोई भी स्पीड पोस्ट आर्टिकल भेज सकते हैं।
How many impressions of value die and license die is allowed when an article is posted with franking impression? जब कोई लेख फ्रैंकिंग इंप्रेशन के साथ पोस्ट किया जाता है तो मूल्य डाई और लाइसेंस डाई की कितनी शाप होनी चाहिए? तो ठीक है, अभी आपको पता है जब भी फ्रैंकिंग मशीन की शाप लगाई जाती है उसमें लाइसेंस डाई और वैल्यू डाई की शाप होनी चाहिए। तो यहाँ पे वही क्वेश्चन पूछा गया कि कितनी कितनी शाप उसकी होनी चाहिए। One value die and one licence die, ठीक है, एक मूल्य डाई की शाप होगी और एक लाइसेंस डाई की शाप होगी। Two value die and one licence die, या फिर दो मूल्य डाई की शाप होगी और एक लाइसेंस डाई की शाप होगी। More than one value die and only one licence die, मूल्य डाई की एक से अधिक शाप हो सकती है लेकिन लाइसेंस डाई की सिर्फ एक शाप होनी चाहिए। Any number of value die and licence die, ठीक है, आप किसी भी संख्या तक इनकी शाप लगा सकते हैं। सी क्वेश्चन का आंसर जो है ये सही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपका जब भी फ्रैंकिंग, फ्रैंक आर्टिकल होता है उसके ऊपर आपकी लाइसेंस डाई जो होती है उसकी सिर्फ एक ही शाप होनी चाहिए और वैल्यू डाई की एक से ज़्यादा शाप हो सकती है। सी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। What is the disposal of unregistered articles bearing the frank of a date immediately preceding the date of presentation? प्रस्तुति की तारीख से ठीक पहले की तारीख के फ्रैंक वाले अपंजीकृत लेखों का निपटान क्या है, यानी कि कैसे उनका निपटान किया जाएगा, क्या उनको माना जाएगा। Will be treated as unpaid and double the deficiency will be taxed, उनको अवैतनिक माना जाएगा और कमी का दोगुना शुल्क जो है वो लिया जाएगा। Will be treated as unpaid and normal postage will be taxed, अवैतनिक माना जाएगा और सामान्य डाक शुल्क लगाया जाएगा। Will be accepted provided they bear the impression of the licence die of the date of presentation, ठीक है, इनको स्वीकृत किया जाएगा लेकिन शर्त क्या है, उन पर प्रस्तुति की तारीख की लाइसेंस डाई की छाप होनी चाहिए। Will be accepted after correcting the date in impression manually, या फिर इंप्रेशन में जो दिनांक है उसको मैनुअल रूप से सही करके बाद में स्वीकार स्वीकृत किया जाएगा। क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास हो जाएगा C, will be accepted provided they bear the impression of the licence die of the date of presentation. अब यहाँ पे क्या चीज़ होती है कि जब भी आपके पास अनरजिस्टर्ड आर्टिकल है लेकिन उसके ऊपर जो फ्रैंकिंग की छाप है वो प्रीवियस डेट की है, ठीक है, या अगली डेट की है, तो उसको अनपेड माना जाता है, ठीक है, बिना भुगतान वाला लेख माना जाता है। लेकिन अगर उस आर्टिकल के ऊपर बिल्कुल जिस तारीख को आप उसको पोस्ट करने के लिए प्रस्तुत कर रहे हैं, मान लीजिए आप पाँच तारीख को उसको पोस्ट करने के लिए आ रहे हैं, उसके ऊपर जो छाप लगी है वो चार तारीख की लगी है, लेकिन साथ में जो लाइसेंस डाई है उसकी जो छाप है वो पाँच तारीख की लगी होनी चाहिए, तब उसको एक्सेप्ट कर लिया जाएगा, नहीं तो उसको अनपेड माना जाएगा। What is the fees for availing post box facility for a period of one year? एक वर्ष की अवधि के लिए पोस्ट बॉक्स की सुविधा प्राप्त करने के लिए शुल्क क्या है? पचास रुपये, सौ रुपये, डेढ़ सौ या फिर दो सौ रुपये। क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा सी, डेढ़ सौ रुपये है, ठीक है। चाहे आप पोस्ट बॉक्स ले रहे हैं चाहे पोस्ट बैग ले रहे हैं, दोनों के लिए वार्षिक किराया कितना है, डेढ़ सौ डेढ़ सौ रुपये है। लेकिन अगर दोनों से एक साथ ले रहे हैं तो टू फिफ्टी रुपीज़ है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा one fifty rupees.
What is the deduction made in S C S S senior citizen saving scheme account prematurely closed after two years? आपका जो senior citizen saving scheme account है दो साल बाद बंद करने से पहले, ठीक है, दो साल बाद समय से पहले बंद करने पर क्या कटौती की जाएगी। प्री मैच्योर का मतलब होता है एक मैच्योरिटी पीरियड होता है, ठीक है, इतने समय के बाद आपका अकाउंट जो है वो पूरा हो जाएगा, लेकिन उस समय से पहले जब बंद करते हैं प्री मैच्योर क्लोजर उसको कहा जाता है। तो no interest will be payable if paid already be recovered, कोई भी ब्याज नहीं दिया जाएगा। यदि पहले ही ब्याज का भुगतान किया गया हो तो उसको वसूल किया जाएगा, ठीक है, जो भी राशि होगी उसी में से उसको रिकवर किया जाएगा। 1.5% of the deposit to be deducted, जमा राशि का 1.5% काटा जाएगा। 1% of the deposit to be deducted, जमा राशि का 1% काटा जाएगा, या फिर 2% of the deposit to be deducted, जमा राशि का 2% काटा जाएगा। तो यहाँ पे जब भी senior citizen saving scheme account की बात करते हैं तो खाता खुलने की तारीख से आप इसको किसी भी समय बंद करवा सकते हैं, इसमें कोई लिमिट नहीं है, एक साल के बाद ही होगा या दो साल के बाद ही होगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे क्या करते हैं, एक साल के पहले बंद करते हैं तो आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता है, ठीक है, आपको कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, और अगर कोई इंटरेस्ट आपको मिला हुआ है तो वो आपका रिकवर कर लिया जाएगा। तो उस हिसाब से ये ऑप्शन आपकी सही हो जाती। लेकिन यहाँ पे दो वर्ष की बात की गई है। अब यहाँ से एक साल और दो साल के बीच में अगर आप बंद करवाते हैं, ठीक है, एक साल के बाद और दो साल से पहले बंद करवाते हैं तो 1.5% डिडक्शन होगी, तब आपकी बी ऑप्शन सही हो जाती। लेकिन यहाँ पे क्या बोला गया, दो वर्ष के बाद आप करवाते हैं तो दो साल के बाद करवाते हैं और पाँच साल से पहले करवाते हैं तो एक परसेंट डिडक्शन की जाएगी आपके अमाउंट से, आपके डिपो डिपॉजिट से। तो यहाँ पे आपकी सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगी। इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास सी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, what is the rate of interest per year on loan taken from a PLI policy, postal life insurance policy पर लिए गए ऋण पर प्रतिवर्ष ब्याज की दर क्या है, यानी कि आपने जो लोन लिया है किसी भी पीएलआई पॉलिसी के ऊपर, उसके ऊपर जो आपको इंटरेस्ट लगेगा वो किस हिसाब से लगेगा, एट परसेंट पर एनुम के हिसाब से, eight point five percent, ten percent या फिर ट्वेल्व परसेंट। तो क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपके पास ही दस प्रतिशत प्रति वर्ष वार्षिक दर के हिसाब से उसके ऊपर ब्याज जो है वो लगाया जाएगा। PPF account can be prematurely closed after years. Public provident fund account समय से पहले कितने वर्ष बाद बंद किया जा सकता है, दो साल, तीन, चार या फिर पाँच वर्ष के बाद। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा डी, ठीक है, पाँच वर्ष के बाद किया जा सकता है, ठीक है। टोटल आपका फिफ्टीन ईयर्स का होता है, ये पंद्रह साल का होता है और पाँच साल के बाद इसको आप प्री मैच्योरली क्लोज करवा सकते हैं। Unusual mail does not include, अब एक आती है आपके पास ड्यू बैग और एक आती है आपकी अनयूजुअल। तो यहाँ पे इसका क्या मतलब होता है, ड्यू मेल या अनयूजुअल मेल में क्या फ़र्क है। ड्यू मेल जो होती है ये अपेक्षित होती है, यानी कि इसको आपको बनाना ही है, या तो ये डेली बनेगी या रेगुलर इंटरवल्स के ऊपर बनेगी, ठीक है। जैसे आपके रजिस्टर्ड बैग हो जाते हैं उनको आपको बनाना ही पड़ता है, चाहे आपके पास कोई रजिस्टर्ड आर्टिकल हो या ना हो, ठीक है, भेजने के लिए फिर भी आपको उन्हें बनाना पड़ता है, तो वो हो जाते हैं ड्यू बैग, यानी कि उनको बनाना पड़ेगा। अनयूजुअल यानी कि जब ज़रूरत हो तभी उनको बनाया जाएगा। तो यहाँ पे हमसे पूछा गया है कौन सा अनयूजुअल मेल में नहीं आता है, तो यहाँ पे ऑप्शन है आपके पास parcel bag, packet bag, camp और रजिस्टर्ड बैग। क्वेश्चन का सही आंसर डी हो जाएगा। जो आपके रजिस्टर्ड बैग होते हैं, पंजीकृत थैले होते हैं, वो अनयूजुअल मेल में नहीं आते हैं, वो कौन से आते हैं, ड्यू मेल में आते हैं। और अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया which of these is not a due bag, इनमें से कौन सा अपेक्षित थैला नहीं है, mail bag, transit bag, registered bag या फिर पार्सल बैग। तो डी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। पार्सल बैग जो है ये क्या है, अपेक्षित थैला नहीं है, जब ज़रूरत होती है इसको तभी बनाया जाता है, तो ये अनयूजुअल मेल में आता है, डी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। The office which deals with unclaimed and refused articles and articles without address और with undecipherable और इनकम्प्लीट एड्रेस is called, उस कार्यालय को क्या कहा जाता है जो लावारिस या मना किए हुए लेखों या बिना पते वाले लेखों या अस्पष्ट या आधे अधूरे पते वाले लेखों का निपटान करता है। आर एम एस, ठीक है, H E O, P S O या फिर आर एल ओ। क्वेश्चन का सही आंसर होगा डी, रिटर्न्ड लेटर ऑफिस। एक चीज़ ध्यान रखना, जब भी फुल फॉर्म पूछी जाए आर एल ओ की तो ये होती है रिटर्न्ड, ठीक है, रिटर्न नहीं है, ई डी साथ में लगा है, रिटर्न्ड लेटर ऑफिस। और ये क्या करता है, आपके ऐसे आर्टिकल्स जो अनक्लेम्ड है, ठीक है, लावारिस आर्टिकल्स हैं जिनके ऊपर आर्टिकल प्राप्तकर्ता का अच्छे से पता नहीं है या फिर सेंडर का पता नहीं है, अनडिसाइफरेबल अस्पष्ट है, ठीक है, जो पता लिखा हो या आधा अधूरा पता है, तो उनको क्या किया जाता है, आर एल ओ को भेज दिया जाता है। The registered bag inside a mail bag indicated by symbol in the due mail list will also contain a cash bag. एक पंजीकृत थैला जिसमें कैश बैग भी होता है उसे अपेक्षित डाक सूची में कौन से चिन्ह के साथ दर्शाया जाता है, कौन से सिंबल का यूज़ किया जाता है, सी आर पी डी। तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा सी, ठीक है, पी सिंबल का यूज़ इसके लिए किया जाएगा। Which of the following is not true, इनमें से कौन सा सही नहीं है। Check slips are designed to fix responsibility for missending of any article wrongly included in a label bundle. Label bundle में शामिल किए गए किसी भी गलत लेख के लिए जिम्मेदारी तय करने के लिए जांच पर्ची का प्रयोग किया जाता है। आपकी जो चेक स्लिप होती है उसका यूज़ क्यों किया जाता है, ताकि लेवल बंडल में अगर किसी भी आर्टिकल को गलत, आ, इंक्लूड उसमें कर दिया गया है तो उसकी जिम्मेदारी फिक्स की जा सके, क्योंकि आपकी चेक स्लिप होती है इसके ऊपर साइन वगैरह होते हैं, तो जो अधिकारी करता है वो इस चीज़ को चेक करेगा कि बंडल में कोई चीज़ गलत ना डाली गई हो, कोई आर्टिकल गलत ना डाला गया हो। Label bundles are due, label bundle जो है अपेक्षित होते हैं। The postal store depot situated at the headquarter of postal circle is identified as circle bag office. Postal circle के मुख्यालय में स्थित पोस्टल स्टोर डिपो को सर्कल बैग ऑफिस के रूप में पहचाना जाता है।
Office of exchange where the work of assessment of custom duty on foreign mails carried out is called foreign post office. विनियम का वह कार्यालय जहां विदेशी डाक पर सीमा शुल्क के निर्धारण का कार्य किया जाता है उसे विदेशी डाकघर किया कहा जाता है। तो यहाँ पे हमें क्या बताना है, कौन सा सही नहीं है। देखिए फर्स्ट आपकी बिल्कुल सही है, सी भी सही है और डी भी सही है, लेकिन आपकी बी सही नहीं है। अभी हमने थोड़ी देर पहले बात की कि क्या होती है आपकी अनयूजुअल और ड्यू मेल। तो ड्यू मेल होती है जिसको आपको बनाना ही पड़ता है, लेकिन यहाँ पे लेवल बंडल होते हैं जब इनकी ज़रूरत होती है, ठीक है, आपकी इन्हें तभी बनाया जाएगा, तो इसलिए अनयूजुअल मेल में आते हैं, ड्यू मेल में नहीं आते हैं। तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। A branch of RMS where closed bags are received and dispatched is called RMS की शाखा, रेलवे मेल सर्विस की वह शाखा जहाँ पर बंद थैले प्राप्त किए जाते हैं और भेजे जाते हैं। और यहाँ पे और क्या चीज़ नहीं होती है, आपकी आर्टिकल्स की छंटाई नहीं होती है। तो इसको क्या कहा जाएगा, ट्रांजिट ऑफिस, TMO, CRC या फिर PMPC। तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास होगा बी, ट्रांजिट मेल ऑफिस कहा जाता है। ट्रांजिट ऑफिस नहीं कहा जाता है, ट्रांजिट मेल ऑफिस कहा जाता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगी। What is the discount allowed for BNPL customers for giving monthly business above 50 lakh? BNPL book now pay later ग्राहकों को 50 लाख रुपए से अधिक का मासिक कारोबार देने पर कितनी छूट की अनुमति है? 10%, 20, 25 या फिर 30%। तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास हो जाएगा बी, 20% की छूट होगी। What is the minimum monthly business required for availing BNPL facility? ठीक है, बुक नाउ पे लेटर सुविधा का लाभ उठाने के लिए आवश्यक न्यूनतम मासिक व्यवसाय कितना होना चाहिए? 5,000, 10,000, 25 या फिर 50,000 रुपये। क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास हो जाएगा बी, ठीक है, 10,000 रुपये का मासिक बिजनेस होना चाहिए। What is the minimum number of articles required for availing bill mail service? तो कई बार यहाँ पे BMS भी लिखा होता है, ठीक है, बिल, बिल मेल सर्विस इसका हो जाएगा, एन BMS लिखा हो तो नेशनल बिल मेल सर्विस हो जाएगा। बिल मेल सेवा का लाभ उठाने के लिए आवश्यक लेखों की न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए? यानी कि अगर आप इस फैसिलिटी के थ्रू आर्टिकल्स को पोस्ट करना चाहते हैं मिनिमम कितने आर्टिकल्स होने चाहिए? 1000, 2000, 5 या फिर 10,000। क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपके 80, ठीक है, 5000 आर्टिकल्स आपके मिनिमम होने चाहिए। What is the expansion of FTL in logistic post? Logistic post में FTL का विस्तार क्या है, इसकी फुल फॉर्म क्या है? फुल ट्रांसपोर्ट लोड, ठीक है, उसके बाद full truck load, fast truck load या फिर फिक्स्ड ट्रक लोड। क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपके पास बी, फुल ट्रक लोड। और अगर यहाँ पे LTL लिखा होता है, ठीक है, सबसे पहले ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार कि FTL और LTL का संबंध किससे है। लॉजिस्टिक पोस्ट से, इसमें आप पार्सल का सामान भेज सकते हैं। तो यहाँ पे अगर FTL की बात करें वो हमने कर लिया फुल ट्रक लोड, लेकिन LTL की बात करें less than a truck load इसकी फुल फॉर्म होगी, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछी जा सकती है। What is the rate of interest charged for belated payment of book now pay later bills? तो BNPL बिलों के विलंबित भुगतान के लिए ब्याज की दर क्या है? 12%, 5, 8 या फिर 10%। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा 12% है, ये ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी।
What is the minimum amount to be deposited in Sukanya Samriddhi account in a financial year? एक वित्तीय वर्ष में सुकन्या समृद्धि खाते में जमा की जाने वाली न्यूनतम राशि यानी कि मिनिमम आप उसमें कितना डिपॉजिट कर सकते हैं? 100, 250, 500 या फिर एक हज़ार रुपये। क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास हो जाएगा बी, दो सौ पचास रुपये मिनिमम आप एक फाइनेंशियल ईयर में, एक वित्तीय वर्ष में इसमें जमा कर सकते हैं और मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपये तक किया जा सकता है। What is the minimum number of registered articles required for preparing a registered bundle? एक पंजीकृत बंडल तैयार करने के लिए आवश्यक पंजीकृत वस्तुओं की न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए? दो, तीन, पाँच या फिर दस। तो यहाँ पे मोर देन टू होता है, इसका मतलब मिनिमम कितनी होनी चाहिए? तीन होनी चाहिए। तो बी ऑप्शन यहाँ पे आपकी सही हो जाएगी। तो यहाँ पे इसको हम नहीं करेंगे, ठीक है, ये जीके के क्वेश्चन से आगे इसको हम नहीं करेंगे क्योंकि ये करंट वाला टॉपिक था आपका उस टाइम, इसको भी नहीं करेंगे। अगला देखिए आप, in a state peoples are not discriminated on the basis of religion. एक राज्य में लोगों के साथ धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाता है, उसको क्या कहा जाता है? सेक्युलर, सोशलिस्ट, सोरिजन या फिर नन ऑफ दीज। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास से धर्मनिरपेक्ष सेक्युलर इसको कहा जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the following organic acids is abundant in grapes, tamarind and banana. तो अंगूर, इमली और केले में निम्न में से कौन सा कार्बनिक अम्ल प्रचुर मात्रा में होता है? टार्टरिक एसिड, ठीक है, एसिटिक एसिड, सिट्रिक या फिर लैक्टिक एसिड। क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपके पास टार्टरिक एसिड होता है इसमें। अगला क्वेश्चन आपके पास, national integration day in is India is observed on. Bharat में राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? Fourteen of November, nineteen of November, first November या फिर ट्वेंटी सिक्स नवंबर। तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास भी उन्नीस नवंबर को ये मनाया जाता है। Which of the following is a non renewable energy source? इनमें से कौन सा एक गैर नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन है, यानी कि आपने एक बार यूज़ कर लिया तो वो खत्म हो जाएगा। वाटर, ठीक है, विंड एनर्जी, कोल या फिर सोलर एनर्जी। तो कोयला जो होता है, ठीक है, ये का क्या है आपका नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स है। What is the when is the national girl child day celebrated annually in India? Bharat में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तेईस जनवरी, चौबीस, पच्चीस या फिर छब्बीस जनवरी। क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास बी, चौबीस जनवरी को ये मनाया जाता है। Which of the following term is not associated with football? निम्न में से कौन सा शब्द फुटबॉल से संबंधित नहीं है? Free kick, off side, penalty kick या फिर पेनल्टी स्ट्रोक। तो यहाँ पे थर्टी एट्थ की जो सही ऑप्शन आ जाएगी ये आ जाएगी आपके पास डी, पेनल्टी स्ट्रोक नहीं है, ठीक है, ये हॉकी से जुड़ा हुआ शब्द है। Which of the following temples in India was called as the Black Pagoda by the Europeans? निम्न में भारत में निम्न में से किस मंदिर को यूरोपियन लोगों द्वारा ब्लैक पैगोडा कहा जाता था? ऑप्शन है आपके पास तिरुमाला तिरुपति, ठीक है, कामाख्या मंदिर, कोणार्क सन टेम्पल या फिर जगन्नाथ मंदिर। क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास हो जाएगा सी, कोणार्क सन टेम्पल को कोणार्क सूर्य मंदिर को कहा जाता था।
और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है आपके पास, Badrinath is situated on the banks of which of the following river. Badrinath निम्न में से किस नदी के तट पर स्थित है? अलकनंदा, भागीरथी, यमुना या फिर काशी। तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बद्रीनाथ अलकनंदा नदी के तट पर स्थित है। ए ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। तो यह था हमारे पास केरला सर्कल MTS का 2020 का क्वेश्चन पेपर। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर गलत लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दें, और साथ में MATHAMATICS के लिए भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और रेगुलर क्लासेस में जुड़ना चाहते हैं ज़रूर हमें मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। इन सभी क्वेश्चन पेपर्स की लगभग 40 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स की पीडीएफ फाइल्स विद सोल्यूशन हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। बाकी डेली आपको वीडियो लेक्चर्स, ठीक है, पीडीएफ फाइल्स और डेली के डेली आपको एग्जाम, ये सारी चीज़ें हम प्रोवाइड करवाते हैं। तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो जाती है, आप ज़रूर एग्जाम अच्छे से क्लियर कर पाएंगे। तो जुड़ सकते हैं आप हमारे साथ, ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू।